आप सबका अभिनंदन और स्वागत। मैं अनुराधा शारदा आप सबका धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे वीडियोस देखे, सराहाए, उन पर अपने कमेंट्स और सुझाव दिए। विशाल जी, आपका बहुत बहुत अभिनंदन।
Thank you Anuradha ji.
Vishal ji आ, vastu पढ़ाते हैं, आईटी प्रोफेशनल हैं और वास्तु करते भी हैं। तो विशाल जी, पिछले बार आपके एक वीडियो में हमने आपसे जाना कि आप वास्तु में और astrology में किस तरह से आए। आपकी माँ ताजी वो भी बहुत अच्छा वास्तु करती हैं और चार्ट भी पढ़ती हैं। वास्तु में आपको वास्तु करते करते कितने साल हो गए, astrology और वास्तु करते करते?
देखो, मैंने आई थिंक हमने पहले भी डिस्कस किया, मैंने सीखा तो अपनी मदर से ही था जो पिछले थर्टी ईयर्स से कर रही हैं वास्तु और astrology. बात थोड़ी उनकी हेल्थ थोड़ी सी खराब रहती है तो वो इतना कर नहीं पाती, तो उनकी हेल्प करता हूँ।
पाती?
तो मुझे वास्तु तो ऐसे तो कई सालों से, मतलब जब से मैंने astrology सीखी है वास्तु भी साथ साथ ही सीखा है।
हाँ।
तो इसमें प्रैक्टिस करते हुए तकरीबन पाँच छः साल हो गए हैं आप अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करते हुए और और कुछ नई चीज़ों को अपने अपने मैंने टाइम के साथ अपग्रेड भी किया है। तो जैसे वो नई कुछ एडवांस वास्तु के जो कॉन्सेप्ट है, बट प्रैक्टिस लोगों की हेल्प करते हुए पाँच छः साल हो गए हैं तकरीबन तकरीबन।
ओके, तो आज जो आप हैं, आज हमको आप क्या बताने जा रहे हैं वास्तु में?
आज एक्चुअली मेन जो मैं कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ वो ये है कि वास्तु से जो हमारी जो कॉमन हेल्थ एलिमेंट्स हैं जो नॉर्मली हमारी डे टू डे लाइफ में हमें सबको होते हैं, उनको हम कैसे टैकल कर सकते हैं और उनको कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं।
हम्म।
तो उसमें हम एक एलिमेंट लेंगे आज जो कि मेन है फायर एलिमेंट, और उसके रिलेटेड जो कॉमन हेल्थ एलिमेंट्स हैं वो बताएंगे वो क्यों होते हैं और उनको कैसे हम मैनेज कर सकते हैं।
जी, तो फायर एलिमेंट से कौन से डायरेक्शन हमें मालूम पड़ते हैं विशाल जी, यदि आप ओवर टू you now.
अच्छा ठीक है, एक बार हम स्लाइड पे चले जाते हैं, थोड़ा सा एक बार बैकग्राउंड सेटअप कर लेते हैं। <clears throat> तो अगर हम ये तो क्या इंट्रोडक्शन स्लाइड है अनुराधा जी, अगर अगली वाली पे जाएंगे, थैंक यू। तो एक्चुअली मैंने फायर एलिमेंट इसलिए चूज किया है पहले, तो उसकी एक बेसिक कॉन्टेक्स्ट ये है कि फायर जो होती है वो सबसे प्योर एलिमेंट है, तो पांचों एलिमेंट में सबसे प्योरेस्ट एलिमेंट है। और उसको देवताओं की जो, जब भी हम कोई हवन भी जब करते हैं, यज्ञ भी जो करते हैं, तो हम यज्ञ जब करते हैं तो हम फायर जलाते हैं और फायर को ही जो है भोग लगाते हैं।
ये बात है, हाँ।
उसका रीजन ये है कि फायर जो है वो देवताओं का मुख होता है, तो जब हम भोग लगाते हैं तो हम सीधा सबसे पहले देवताओं के मुख को जो है भोग देते हैं, फिर वो जो है सुप्रीम पर्सनैलिटी को जाता है।
हाँ।
तो फायर एक तरीके से सबसे प्योर है। सिमिलरली अगर आप देखेंगे मैरिज जो होती है वो फायर के सामने ही की जाती है, जो साथ होते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ।
सीता जी को भी जो अयोध्या आने के बाद जो परीक्षा देनी पड़ी थी वो इसलिए प्योरिटी की जो परीक्षा देनी पड़ी थी वो फायर में देखी देनी पड़ी थी। एनीथिंग विच इज इम्प्योर वो फायर में बर्न हो जाती है। सीता जी बाहर आ गई थी फायर से।
हाँ।
तो इसलिए मैंने फायर चूज किया क्योंकि पांचों एलिमेंट में सबसे प्योर एलिमेंट है ये, ठीक है।
हाँ।
ये इसकी एक बैकग्राउंड है कि फायर कहाँ से, फायर का क्या रेलेवेंस है जी, और सब चीजें जुड़ी हुई हैं, astrology भी जुड़ी हुई है, आयुर्वेदा भी जुड़ा हुआ है, वास्तु भी जुड़ा हुआ है, सबका कोरिलेशन है। तो अब जैसे पांच एलिमेंट जैसे इसमें हैं, तो आप देखेंगे कि फायर का जो मेन एलिमेंट जो है, जो फायर जो है उसके जो मेन जो हमारे ऑर्गन्स हैं वो हार्ट है, स्मॉल इंटेस्टाइन और पेरिकार्डियम है।
हम्म।
ये फायर से रिलेटेड है। अगर वाटर से बात करेंगे तो वो किडनी और यूरिनरी ब्लैडर है। एयर से हम जब बात करते हैं तो लिवर, गॉल ब्लैडर और स्किन को बोलते हैं थर्ड लंग, क्योंकि स्किन के थ्रू जो है स्वेटिंग बाहर आती है।
जी।
और अर्थ जो है वो स्टमक और स्प्लीन के लिए, स्पेस के लिए लंग और लार्ज इंटेस्टाइन है। फिर सिमिलरली सेंसरी जो पांच ऑर्गन सेंसरी ऑर्गन होते हैं, जैसे हम कहते हैं पांच इंद्रियां हैं, तो ऐसी पांच सेंसरी ऑर्गन है, तो पांच ही एलिमेंट है, तो ऐसे रेलेवेंस हो जाता है।
हम्म।
और ऐसे ही हमारे पास बारह जोडियक हैं, हर एलिमेंट को तीन तीन जोडियक मिले हैं, तो फायर के लिए हमारे पास हैं एरीज, लियो और सजिटेरियस।
जी।
स्पेस को कुछ नहीं मिला हुआ है जोडियक, हाँ, तो वो हमने पहले भी डिस्कस किया था।
जी।
तो ये एक है, इसमें फायर में आज हम बात करेंगे हार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन की। तो अगर हम आगे जाएं अगली वाली स्लाइड पे, तो ये जो आज जो डिस्कस करेंगे ये चाइनीज जो ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन है उसमें बहुत एडवांस तरीके से यूज होता है, खासतौर से एक्यूप्रेशर, एक्यूपंचर उसमें बहुत यूज होता है। उसको, उसका ये बेसिस ही ये है, ये फाइव एलिमेंट्स की जो थ्योरी है। और थोड़ा सा हमारा डिविएशन आयुर्वेदा से थोड़ा सा डिविएशन होता है कि आयुर्वेदा में तीन दोष होते हैं, पित्त, वत और कफ। उनकी थोड़ी सी जो, जो कनोटेशन है ऑर्गन्स की वो थोड़ी सी डिफरेंस है, वो आखिरी वाली स्लाइड में हम कवर करेंगे। But I just want to highlight कि हमारे जो पांच एलिमेंट है, ये प्राइमरीली जो कॉन्सेप्ट है वास्तु में जो आया है, ये प्योर ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन में जो एक्यूपंचर में यूज होता है वही है। तो जो कॉन्सेप्ट एक्यूपंचर के थ्रू हम यूज करेंगे वही आप नॉर्मल अपने डे टू डे लाइफ में यूज कर सकते हो। तो फायर के लिए मैंने बोला कि उसको हम यिन वाला बोलते हैं, जो सॉलिड ऑर्गन्स होते हैं उनको यिन, और जो यांग जो होते हैं जो हॉलो ऑर्गन्स होते हैं। तो ऐसे मेल और फीमेल की जो कॉम्बिनेशन है, ऐसे हर एलिमेंट को एक मेल और मेल ऑर्गन मिला और एक फीमेल ऑर्गन मिला। तो वो उनके कॉम्बिनेशन से अगर आप मैच करोगे तो जब एलिमेंट एनर्जी बढ़ जाती है तो वो एक्सटेंशन हो जाती है। फॉर एग्जांपल वास्तु में हम उसको बोलते हैं कि स्पेस बढ़ गया, एनर्जी बढ़ गई, और जब एनर्जी कम हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन हो गया। तो उसी हिसाब से आपकी यिन और यांग जो है बढ़ते और घटते रहते हैं, तो वो बैलेंस में होना चाहिए।
हम्म।
सिमिलरली एक चीज जो ख्याल रखने की चीज है कि एक हमारे जो ऑर्गन्स हैं उनका एक स्पेसिफिक टाइम है। जैसे कि हमने बोला कि भाई सुबह आदमी उठता है तो वो ब्रीदिंग के लिए करता है, या शाम को उसका खाने का टाइम है, या दिन में उसका खाने का टाइम है। तो हर ऑर्गन की एक ऑर्गन क्लॉक बनाई गई है। तो वो ऑर्गन क्लॉक के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो फाइव टू सेवन में जो है जो है आपको लार्ज इंटेस्टाइन का टाइम मिला हुआ है और सेवन टू नाइन में आपको स्टमक का टाइम मिला है और थ्री टू फाइव में आपको लंग्स का टाइम मिला हुआ है, जो कि स्पेस का है, ठीक है। तो आइडियली आइडियली जो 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 ब्रीदिंग की एक्सरसाइज रहती है, फॉर एग्जांपल हम इंडिया में बोलते हैं कि आप सबसे पहले सुबह उठिए और उठ के जो ब्रीदिंग करिए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज बहुत अच्छी होती है। तो जो फाइव टू सेवन एक्चुअली वो लिवर का टाइम है, तो वो आपको जो है, अगर जो लिवर जो है वो एयर एलिमेंट से जुड़ा हुआ है, तो एयर एलिमेंट जो है वो आपकी ब्रीदिंग के लिए रहता है। तो इसलिए कहते हैं कि सुबह का टाइम जो है अगर आप ब्रीदिंग करेंगे तो not only it will help your liver but it helps your in general जो आपकी जो एयर की जो ब्रीदिंग है, एयर से जो आप ब्रीथ करते हैं वो आपको हेल्प करेगा। दूसरा इसका एक और मीनिंग ये होती है कि जो सुबह की जो एयर होती है वो जुपिटर होता है। Jupiter is regarded as as the तो मॉर्निंग की जो हवा रहती है, इसलिए बोलते हैं मॉर्निंग की एयर जो है वो लेना बहुत अच्छा होता है। तो एनीवे, तो ऐसे ऐसे हर ऑर्गन को एक टाइम मिला हुआ है, अगर उस ऑर्गन को उस टाइम पे यूज किया जाए तो वो आपके लिए अच्छा होता है। तो फायर के जो ऑर्गन है वो जो हार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन है उसका टाइम जो है सुबह के ग्यारह बजे से दोपहर के तीन बजे तक के बीच में। तो हार्ट का टाइम है ग्यारह से एक का टाइम। तो आइडियली इसका मतलब यह है कि उस टाइम पे अगर हम ज्यादा प्रेशर हार्ट पे ना डालें, रेस्ट करें, तो वो हमारे हार्ट के लिए अच्छा है। आप किसी और टाइम पे आप काम करेंगे तो अच्छी बात है, लेकिन उस टाइम पे ज्यादा यूज नहीं करना है। ऐसी किडनी के लिए, किडनी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल किडनी की प्रॉब्लम है, सबको है, काफी प्रॉब्लम है। तो फाइव टू सेवन का जो टाइम है शाम का, वो किडनी का टाइम होता है। लेकिन इंडिया में मैंने देखा खासतौर से आजकल हम लोग का लाइफ स्टाइल ऐसा हो गया, हम उस समय पे चाय पीते हैं, जो कि जो कि अच्छा नहीं है किडनी के लिए। उस टाइम पे स्विमिंग करना, बात करना, पानी से रिलेटेड, क्योंकि किडनी वाटर का एलिमेंट है, तो उस टाइम पे अगर पानी से रिलेटेड चीजें यूज करें, नहाएं या आप पानी पीजिए उस टाइम पे, तो वो किडनी की हेल्थ के लिए अच्छा रहता है। तो इसलिए इसलिए बोला जाता है कि शाम को पाँच से सात के बीच में चाय नहीं पीनी चाहिए क्योंकि वो किडनी का टाइम है। तो ऐसे हर ऑर्गन का टाइम है। तो हार्ट के लिए आज जो फायर का है वो हार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन का है।
जी।
तो अब अगले पे चलते हैं, एक बार अगली स्लाइड पे चलते हैं। ये स्लाइड आपको बताती है कि कैसे चक्रास भी आपस में रिलेटेड हैं, ठीक है।
हम्म।
तो हम बोलते हैं कि भाई हमारे जो है चक्रा ब्लॉक हो गए, जो हम अपने नॉर्मल ट्रेडिशनल astrology से भी बोलते हैं। तो हर चक्रा को एक प्लेनेट भी मिला हुआ है और हर चक्रा को जो है आपको एक एलिमेंट मिला हुआ है और उस एलिमेंट से रिलेटेड पार्ट्स हैं, पार्ट से रिलेटेड आपके पास आपको चक्रा मिले हुए हैं और चक्रा से रिलेटेड फिर आप देखते हो कि कौन सा जो है आपके पास प्लेनेट है। तो फायर की अगर बात करेंगे तो उसमें हार्ट और क्राउन चक्र है। तो अगर हार्ट को देखेंगे हम लेफ्ट हैंड साइड में तो उसको शुक्र मिला हुआ है। वास्तु में शुक्र की जो डायरेक्शन है साउथ ईस्ट है, जो कि फायर का एलिमेंट है। और शुक्र जो है वो वो माँ लक्ष्मी को भी यू नो पाइसेस में एग्जॉल्टेड है, तो वो भगवान विष्णु के चरणों में बैठी हुई माँ विष्णु है, वो है शुक्र।
हम्म। जी।
तो शुक्र जो है इसका इसका मेन चक्र है और ऊपर से क्राउन भी है जो हमारे ऊपर सर के ऊपर है। पर अगर शुक्र जब आपका फायर एलिमेंट खराब होगा, तब हम बोलते हैं कि वास्तु में फायर एलिमेंट खराब होगा तो कैश फ्लो की प्रॉब्लम आती है, क्योंकि शुक्र इज शुक्र इज पैसा। तो अगर आपका ये भी प्रॉब्लम है तो, तो आपका ये चक्र भी इंप्योर होने की पूरे पूरे चांसेस हैं। जब आपका वास्तु खराब होगा तो आपका ये चक्र भी खराब होगा। तो ऐसे ये कोरिलेटेड है आपस में।
तो this is just to highlight कि आप अगर वास्तु ठीक करेंगे अपना तो आपका धीरे धीरे जो है चक्रा भी ठीक होगा, क्योंकि आपके घर में एनर्जी उसी हिसाब से आपके चक्रों को बैलेंस करेगी। ये इसका रेलेवेंस है।
ओके।
एक और अच्छा ये ये आइडिया है कि भाई हार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन एक्चुअली क्या चीज को रिप्रेजेंट करते हैं। तो दिस इज मोर अबाउट कि अब हम इस एलिमेंट में जाके देखते हैं क्या करते हैं। तो हार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन जो मेन चीज जो रिप्रेजेंट करते हैं बॉडी में, उसका मेन है मेमोरी, क्रिएटिविटी, स्लीप। तो अगर किसी की पुअर मेमोरी है तो आप स्ट्रेट अवे कह सकते हैं कि आपका जो है फायर एलिमेंट बिगड़ा हुआ है, क्योंकि मेमोरी रिटेंशन अगर नहीं हो रही आपकी तो वो जो है वो वो फायर से है।
अच्छा।
वैसे पानी में भी बोलते हैं, क्योंकि किडनी को बोलते हैं कि आपकी पास्ट की मेमोरी बहुत अच्छी होती है, लेकिन अगर आपकी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है वो अगर अच्छी नहीं है तो फायर एलिमेंट बिगड़ा हुआ है।
हम्म।
और अगर आपकी पुरानी दूर की जो याददाश्त है ना, जैसे कि भाई चार साल दस साल पुरानी याददाश्त बिगड़ी हुई है, तो वो तब आपका वाटर एलिमेंट, क्योंकि किडनी जो होती है उसको बोलते हैं मेमोरी, पानी जो होता है वो मेमोरी रिटेन करता है।
नियंत्रित करता। हम्म।
तो लेकिन शॉर्ट टर्म मेमोरी के लिए ये है, स्लीप का डिसऑर्डर होना, आपको सपने आते हैं, आपको सुबह तीन बजे के बाद नींद नहीं आ रही है, आपको एंग्जाइटी है, तो ये फायर से कंट्रोल होता है, हार्ट से कंट्रोल होता है, ठीक है। सिमिलरली हार्ट में चूंकि ब्लड रहता है तो ब्लड की सर्कुलेशन हार्ट से होती है, तो उसके अंदर जो हीट होती है, ब्लड का फ्लो जो है वो सब हार्ट से, फायर से रहता है, ठीक। फायर को फायर को अगर और ध्यान से देखेंगे तो fire is responsible for your speech, communication के लिए, क्योंकि जो टंग है हमारी, जो जीवा है, वो फायर, जो सबसे पहला हिस्सा जो फायर का है, टंग का जो पहला हिस्सा है वो फायर रिप्रेजेंट करता है। तो कम्युनिकेशन आपकी कैसी होगी, अगर फास्ट कम्युनिकेशन है आपकी और अगर थोड़ी सी लाउड है तो आपको पता है कि आपका फायर एलिमेंट है, ये ना आपके अंदर फायर एलिमेंट है। और अगर फास्ट है, और एयर में भी होती है लेकिन बॉडी स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिफरेंट होता है। फिर फायर के एलिमेंट के लिए रंग तो हमें पता ही है, रेड होता है। इमोशन जो होता है जॉय होता है। तो जो लोग, आपने देखा होगा कि कई लोग ना अननेसेसरी हर बात पर हंसते हैं, बहुत हंसते हैं, कोई भी बात करो वो हंसने लग जाते हैं जरा जरा सी बातों पे। तो आपको स्ट्रेट अवे पता है कि ये आदमी का फायर एलिमेंट गड़बड़ है जरूरत से ज्यादा, क्योंकि जरूरत से ज्यादा जॉय भी जो है वो गलत है। आप जरूरत से अननेसेसरी किसी भी बात पे आप हंस रहे हो तो वो जो है आपका फायर एलिमेंट खराब दिखाता है। फिर फायर का जो, जो दूसरा प्लेनेट है वो हम साउथ में हम बोलते हैं, साउथ में भी फायर एलिमेंट होता है, तो वो मार्स है। तो मार्स का जो टेस्ट रहता है वो बिटर रहता है।
हाँ।
फॉर एग्जाम्पल की जो आप
तीखा, तीखा टेस्ट रहता है।
नहीं, बिटर भी, बिटर भी आता है कि करेला जो है, करेला एक, जो करेला जो है बिटर है, वो एक्चुअली फायर से रिलेटेड है, बिटर टेस्ट।
अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा, अच्छा।
हम्म। और क्लाइमेट तो हमें पता ही है कि हीट है, और जो फायर का जो सीजन है वो समर है, ठीक है।
हम्म।
और हमने बात तो करी है कि यिन और यांग ऑर्गन में तो एक कपल्ड ऑर्गन जो है वो हार्ट है, दूसरा स्मॉल इंटेस्टाइन है, और हार्ट की जो हमने बात करी है वो चक्र है।
और साथ में ये जो डायग्राम है वो बेसिकली ये बताता है कि जब हम खाना खाते हैं तो सबसे पहला जो खाना जो खाते हैं वो स्टमक में जाता है। स्टमक में पचने के बाद तो वहाँ पे जो जठार अग्नि होती है वो उसको पचाती है।
हाँ।
तो इसलिए बोला जाता है कि आप खाना धीरे धीरे खाइए ताकि जठार अग्नि जो है वो ठीक से पचा सके।
उस जा सके।
और साथ में पानी मत पीजिए। जैसे मेरे को मेरे को खुद ये प्रॉब्लम है कि मैं पानी पी लेता हूँ बहुत ज़्यादा, तो जब आप पानी पी लेंगे तो जठार अग्नि को बंद कर देता है तो डाइजेशन नहीं हो पाता। अगर डाइजेशन नहीं होगा ठीक से तो आपके पेट में वो पचेगा नहीं, तो फिर आपको कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। ठीक है, वो स्प्लीन में गया, स्प्लीन से किडनी में गया, किडनी से फिर जो है पानी जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो जाते हैं लंग और हार्ट में।
जी।
तो यहाँ से जो, जो किडनी से जो ये मटेरियल जाता है वो एक्चुअली व्हाइट ब्लड सेल होता है और न्यूट्रिशन होते हैं। हार्ट में जाने के सिंथेसिस होने के बाद तब वहां पे आरबीसी बनता है। जो सिंथेसिस यहाँ पे जाके जो है रेड ब्लड सेल बनता है, उससे पहले रेड ब्लड सेल नहीं बनता।
ओके।
और उस रेड ब्लड सेल बनने के लिए आपको एयर भी चाहिए।
हाँ, आयरन चाहिए।
तो एयर आएगी, आपने खाना भी खाया, हाँ, एयर आएगी लंग्स के थ्रू और लंग्स फिर वो हार्ट में भेजते हैं।
राइट।
इसमें एक और चीज है कि मैंने बोला कि स्वेटिंग होती है, हार्ट से रिलेटेड, फायर एलिमेंट से रिलेटेड स्वेटिंग होती है। तो कई लोगों को आपने सुना होगा कि मुझे हार्ट अटैक आया है, लेकिन हार्ट अटैक आने से पहले आपको बहुत लोगों को सुना होगा कि उनको अननेसेसरी बैठे बैठे स्वेटिंग होती है।
जी। हाँ।
ये बहुत बड़ा इंडिकेटर है कि जब आपको बैठे बैठे अननेसेसरी स्वेटिंग हो रही है, क्योंकि स्वेटिंग जो है ना वो हार्ट से एनर्जी जो है बाहर रिलीज हो रही है, बहुत ज्यादा एनर्जी हो रही है रिलीज, तो वो स्वेट के थ्रू बाहर आती है, स्किन के थ्रू बाहर आती है। तो जब आपको ऐसे अननेसेसरी स्वेटिंग हो तो आपको पता है कि आपके हार्ट में कुछ ना कुछ इशू आने वाला है। That is a symptom, heart is saying कि मेरे को कुछ प्रॉब्लम है, जब अननेसेसरी स्वेटिंग आए। एक होती है हाथों में आना, एक होती है पैरों में आना, वो थोड़ा सा डिफरेंट है कॉन्सेप्ट। पर जब आपको ऐसे स्वेटिंग आए तो वो थोड़ा सा आपको ख्याल रखना है कि वो आपके हार्ट की प्रॉब्लम को इंडिकेट कर रहा है, हार्ट में कुछ प्रॉब्लम है, फायर एलिमेंट गड़बड़ है।
जी।
ठीक है, अगली पे चलते हैं। तो मेन जो की एलिमेंट्स हैं इस एलिमेंट के वो हैं आपको स्वेटिंग आना, कोल्ड एंड हॉट। तो कुछ लोगों के, जैसे मेरी डॉटर को भी कई बार आता है स्वेटिंग आता है, हाथ में आता है, हाथों में बैठे बैठे पसीना आ रहा है या पैरों में आ रहा है, तो आपको पता है कि आपका फायर इम्बैलेंस है। अब वो ज़्यादा है या, या कम है वो देखना पड़ता है कि भाई कौन सा एलिमेंट ज़्यादा है। ठीक है, स्पीच फास्ट अगर आप बोल रहे हैं, स्टेमरिंग बोल रहे हैं, स्टेमरिंग भी अगर हो रही है, बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रहे हैं, उसमें आप हकला रहे हैं, प्रॉब्लम हो रहा है, तो भी फायर एलिमेंट से रिलेटेड है। जबकि astrology में हम मरकरी को बोलते हैं कि मरकरी अफेक्टेड होगा तो स्टेम, स्टेमरिंग आएगा। ठीक है, फिर अल्सर, टंग में और माउथ में अगर अल्सर है तो वो फायर से रिलेटेड, अगर आपका फायर खराब है तो आपको ये प्रॉब्लम आएगी।
हम्म।
एक इसकी एक अच्छी इंडिकेशन ये है कि जब आपका फायर एलिमेंट खराब होगा तो आपको या तो ब्राइट कलर जरूरत से ज़्यादा अच्छे लगेंगे, क्योंकि आपको एक फायर का एलिमेंट बड़ा होगा तो जरूरत से ज़्यादा ब्राइट कलर जो है नहीं अच्छे लगेंगे, और अगर ज़्यादा कम होगा तो आपको ब्राइट कलर जरूरत से ज़्यादा अच्छे लगेंगे।
हम्म।
तो वो आपकी एक इंडिकेशन है, या तो आपको पिंक कलर या लाइट कलर बहुत ही अच्छे नहीं लगेंगे, या आपको जरूरत से ज़्यादा ब्राइट कलर अच्छे लगेंगे। तो आपका फायर बड़ा या घटा है जो ऐसे मतलब कम है या ज़्यादा है वो आपको पता चलता है।
अच्छा, ये पैरामीटर्स से भी हम पता कर सकते हैं।
करेक्ट। ये मतलब जब आप किसी, जैसे अब हम तो वास्तु की बात कर रहे हैं, लेकिन पहले जमाने में जो ये हमारे जो आयुर्वेदा में जो लोग होते थे वो पहले जीभ देखते थे, आपसे पूछते थे, नब्ज देखते थे, पूछते थे कि भाई आपको ये रंग अच्छा लग रहा है कि नहीं आ रहा, तो वो ऐसे डिटरमाइन करते थे कि कौन सा एलिमेंट जो है आपका बिगड़ा हुआ है।
ये अभी भी एक प्रैक्टिस है, चाइनीज मेडिसिन में ये अभी भी प्रैक्टिस है। They will ask you these questions, वो पूरी हिस्ट्री सी एनालिसिस करेंगे कि आपको क्या अच्छा लगता है क्या नहीं अच्छा लगता।
जी।
फिर जैसे हमने बात करी कि शॉर्ट टर्म मेमोरी जो है वो फायर से रिलेटेड है, जबकि लॉन्ग टर्म मेमोरी वो वाटर से रिलेटेड है। अगर शॉर्ट टर्म मेमोरी आपकी अच्छी नहीं है तो फायर खराब है, आपकी कंसंट्रेशन नहीं हो पा रही है, आप पढ़, आप बच्चे जैसे पढ़ नहीं पा रहे हैं, याद नहीं कर, कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो फायर एलिमेंट खराब है उनका, है ना, फायर एलिमेंट बिगड़ा हुआ है। हाई बीपी लो बीपी की जो प्रॉब्लम है वो वो भी फायर से है। थोड़ा लिवर भी आता है उसमें जो कि एयर एलिमेंट है, लेकिन हाई बीपी की प्रॉब्लम खासतौर से यहाँ से है, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम यहाँ से आती है। स्लीप डिसऑर्डर मैंने पहले ही बोला था कि जिन लोगों को नींद नहीं आती है, खासतौर से रात को, जिनको सपने आते हैं, अननेसेसरी सपने आते हैं, उनका फायर एलिमेंट खराब है। एंगर, एंगर तो खैर फायर से रिलेटेड है, एंगर एयर से भी रिलेटेड है, लेकिन जिनको एंगर, एंगर है या हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है वो फायर से, या एंग्जाइटी की प्रॉब्लम वो भी फायर से है। तो इसमें और जो स्लीप डिसऑर्डर में उसमें एक क्रोमिक, क्रोनिक इंसोम्निया होता है और एक हाइपर इंसोम्निया है जो कि डे टाइम है।
हाँ।
जो डे टाइम वाला है वो ब्लड स्टैग्नेशन है, तो वो फायर से रिलेटेड है। लेकिन जो क्रॉनिक इंसोम्निया है जो कि सुबह के टाइम पे नींद नहीं आ रही है आपको, तो उसमें लिवर भी आता है जिसमें एयर एलिमेंट भी आपका खराब है, तो वो थोड़ा सा एक लिंकेज है।
हम्म।
क्योंकि फायर जो हमने पिक्चर में देखा कि लंग और हार्ट जुड़े हुए हैं, तो हार्ट को फंक्शन करने के लिए एयर की जरूरत पड़ती है लंग के, लंग के थ्रू, हाँ, एयर होना जरूरी।
राइट, हाँ।
तो ये एक, ये इसके मतलब बेसिक एलिमेंट्स हैं जो सबको आजकल नॉर्मल है, भाई बीपी है, नींद नहीं आ रही, मेरी पुअर मेमोरी है, कंसंट्रेशन नहीं हो रही, तो ये सब जो है फायर से रिलेटेड है। अब इसको और दो तीन तरीकों से देख सकते हैं कि भाई आप, आप कैसे देख सकते हैं। जब, जब आपके जो नेल्स हैं, नेल्स के अंदर अगर आपका वाइट पिगमेंट है ना, वाइट पिगमेंट होता है नेल्स के अंदर, जहाँ ऊपर नॉर्मली तो पिंक होता है, रेडिश होता है, अगर आपका वाइट पिगमेंट आने लगे या वाइट निशान आने लगे तो आपको पता है कि आपके जो है नेल्स में जो है आपके जो है एलिमेंट्स खराब हो रहे हैं।
हम्म।
अब वो कौन से एलिमेंट खराब हो रहे हैं, सबसे जो, जो आपकी लिटिल फिंगर है फॉर एग्जाम्पल, तो आपको पता है कि आपका हार्ट में कुछ प्रॉब्लम आने वाला है अगर वहां पे व्हाइट पिगमेंट आ रहा है।
हम्म।
अगर मिडिल फिंगर में आ रहा है तो आपको पता है कि आपके स्टमक में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आने वाला है। ऐसे तो ऐसे ऐसे जो पहले जो, जो आचार्य लोग होते थे वो ऐसे हाथ देख के, जीभ देख के बताते थे या नर्व देख के बताते थे।
जी।
और, और दूसरा जो वास्तु के एंगल से अगर ध्यान से देखेंगे इसको, तो जब फायर एलिमेंट खराब होता है तो आपका कैश फ्लो तो बिगड़ता ही है, लेकिन जो आपके कस्टमर्स जो आपकी दुकान पे आएंगे, आपके बिजनेस में आएंगे, वो आपसे कुछ खरीदेंगे नहीं।
हम्म।
कस्टमर आएंगे लेकिन खरीदेंगे नहीं। अगर वाटर एलिमेंट खराब होता है तो कस्टमर आता ही नहीं है, अपॉर्चुनिटी नहीं बनती।
हाँ।
लेकिन आ जाता है, वाटर अच्छा होगा तो कस्टमर आएगा, बात भी करेगा। जैसे लेडीज होती हैं साड़ियां खुलवा लेती हैं लेकिन लेती नहीं है, है ना, तो वो खरीदेंगी नहीं, तो कस्टमर खरीदता नहीं है, ट्रांजैक्शन नहीं हो पाती।
<laughs>
आते तो हैं लेकिन ट्रांजैक्शन नहीं होती। ये फायर एलिमेंट की बहुत अच्छी बात है। और जिसका फायर एलिमेंट अगर बिगड़ा होगा ना, क्योंकि फायर जो है वो, वो पैसा लेके आता है, fire is responsible for bringing the money, तो जिसका फायर बिगड़ा होगा उसको बिजनेस में हमेशा प्रॉब्लम आएगी आएगी कैश फ्लो की।
राइट।
ये ये एक मतलब पॉइंट्स हैं उसको देखने के कि फायर कैसे बिगड़ा हुआ है। अब क्वेश्चन ये है कि आप उसको क्या, कैसे रेमिडिएट कर सकते हो।
हम्म।
तो फायर जो होती है, अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे, फायर को जलने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। ऑक्सीजन ज्यादा देंगे तो फायर वाइल्ड हो जाती है, ऑक्सीजन बिल्कुल कम कर देंगे तो फायर बंद हो जाती है। तो ऑक्सीजन जो है वो एयर एलिमेंट है।
हम्म।
अगर एयर बढ़ाएंगे घटाएंगे तो फायर की जो जो हीट है वो घटती है बढ़ती रहती है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए एयर है। वैसे तो वाटर भी डिस्ट्रॉय कर देता है उसको पूरा, लेकिन असली में उसको जो बर्निंग फ्यूल जो है वो एयर है। तो इसलिए एयर का जो रेलेवेंस है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए सुबह के टाइम पे ब्रीदिंग करना फाइव टू सेवन के टाइम में वो आपके लिए सबसे अच्छा इंपॉर्टेंट है, अगर आपको हार्ट को हेल्दी रखना है, अपने लंग्स को हेल्दी रखना है। और मैंने पहले भी बोला कि सुबह की जो एयर होती है वो जुपिटर होती है, वो सबसे अच्छी एयर होती है। दूसरा, अगर आप उसको दूसरे तरीके से देखें तो जिनका मंगल नीच का होता है उनको हमेशा कुछ ना कुछ फायर एलिमेंट से रिलेटेड या बीपी से रिलेटेड या हार्ट से प्रॉब्लम होगा ही होगा। तो अगर आपने अपना मंगल ठीक करना है, मंगल नीच का, तो वहां पे जहां मंगल नीच का होता है वहां पे जुपिटर एग्जॉल्टेड होता है।
हम्म।
तो जैमिनी में बोलते हैं कि अगर जुपिटर और मंगल इकट्ठे बैठ जाएं कैंसर के अंदर तो उसका नीच नीच तक भंग हो जाती है, क्योंकि वहां पे एग्जॉल्टेड प्लेनेट बैठा है।
हम्म।
इसका मतलब यह है कि अगर आप सुबह की ब्रीदिंग करेंगे तो आपको अपने आप ही जो है फायर एलिमेंट धीरे धीरे कम होगा। दूसरा, अगर आप देखेंगे मंगल उच्च का कहाँ पे होता है तो वो सैटर्न के घर में होता है, जो कि एक एयर प्लेनेट है। तो फिर ब्रीदिंग से रिलेटेड आ जाता है कि अगर आप एयर अच्छी करेंगे तो आपका मंगल उच्च का बनेगा, आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। इसलिए मॉर्निंग वॉक बहुत जरूरी बताई गई है। ब्रीदिंग बताया गया कि सप्लाई ऑफ एयर का आ गया कि अगर आप एयर की सप्लाई अच्छी रखेंगे तो फायर की कंट्रोल रहेगी, तो इसलिए वो एग्जॉल्टेड पॉइंट एयर से लिंक हो जाता है। बाकी ये है कि जो डाइट कंट्रोल है उसमें आपको अपनी पित्त की जो डाइट है वो कम करनी है, और खासतौर से आपको रॉ फूड खाने, ताकि जो डाइजेशन जो जो फायर है उसको धीरे धीरे खाए। अगर आप कुक्ड फूड ऑलरेडी खाएंगे तो फायर उसको फट से पचा लेगी, तो आपको अपनी फायर की जो जो हीट है वो धीरे धीरे करनी है। तो इसलिए आप रॉ फूड खाइए, ग्रीन वेजिटेबल्स खाइए, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। और लौकी का जूस इसके लिए बहुत अच्छा रहता है, इसमें जिनका जिनको बीपी की प्रॉब्लम है या हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम, लौकी का जूस बहुत अच्छा रहता है। और सबसे अच्छी एक्सरसाइज जो है वो है आपकी ये अनुलोम विलोम, कपाल भारती, क्योंकि ये ब्रीदिंग से रिलेटेड है। अगर आप ये एक्सरसाइज करते हैं तो ये आपके लिए सबसे अच्छा है। और फाइनली यहाँ पे एक पिक्चर लगी हुई है, उसमें मैंने मेरिडियंस दिखाई हैं, ये जैसे H one two three four five seven eight nine, हाँ। तो ये जो छोटी उंगली रहती है इसके ऊपर सारे मेरिडियंस हैं फायर एलिमेंट के, और इसके ऊपर। तो आइडियली हम बोलते हैं कि आप अगर अपनी छोटी उंगली पे मसाज करिए, आप पता नहीं आप देख पा रही हैं कि नहीं देख पा रही, तो मेरे पास ये, ये एक्यूप्रेशर का ऐसे एक रिंग है तो अगर आप ये रिंग अपने हाथ के ऊपर चलाएंगे ऐसे उंगलियों के ऊपर डेली दो मिनट के लिए तीन मिनट के लिए उंगलियों पे भी चलाएंगे तो एटलीस्ट अगर लिटिल फिंगर पे चलाएंगे तो ये यहाँ से आपका फायर एलिमेंट मैनेज हो जाएगा।
एब्सोल्युटली।
मिडिल वाली पे चलाएंगे तो आपका जो है अर्थ एलिमेंट मैनेज हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर कॉन्स्टिपेशन है, पैरों में दर्द है, नी में दर्द है, तो मिडिल फिंगर पे चलाने से। तो ऐसे अगर आप ये एक्यूप्रेशर की कुछ सिंपल सिंपल रेमेडीज करेंगे तो आपके जो ये जो एलिमेंट्स है ये कंट्रोल हो जाएंगे। दूसरा जो वास्तु का जो एंगल है उसमें यह कि आप फायर बैलेंस करिए। फायर बैलेंस करने का मतलब है कि आपका मेटल एलिमेंट ठीक होना चाहिए, क्योंकि फायर कंट्रोल करता है मेटल को। तो अगर मेटल ठीक है और फायर अगर बैलेंस है तो वो ठीक से काम करता है। एयर तो है ही ऑब्वियसली। तो ऐसे मतलब कई सारे मैकेनिज्म है, but I just wanted to highlight कि देखिए क्या क्या एलिमेंट है, क्या पार्ट्स हैं, क्या एलिमेंट्स हैं और क्या क्या हम प्रिकॉशंस ले सकते हैं जिससे ये ठीक हो सकते
Thank you so much, thank you so very much Vishal ji, क्योंकि ये जो आपने बताई ये वास्तु से रिलेटेड भी है, astrology से भी रिलेटेड है, और ये दिनचर्या की जो हैबिट्स हैं तो वो यदि हम ठीक कर दें तो हमारा ऑलरेडी मतलब बहुत सिंपल रेमेडीज के साथ हमारा एलिमेंट बॉडी का और घर का भी चेंज हो जाता है।
हैं। करेक्ट।
वास्तु के अनुसार, वास्तु के अनुसार कोई चीज इधर से, जैसे आप आ, कुछ सजेस्ट करते हैं कि नॉर्थ साउथ ईस्ट में ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए जिससे कि आपका ये एलिमेंट इम्बैलेंस्ड हो।
तो देखिए अब उसमें यही है कि वाटर जो है वो फायर को खराब करता है। तो साउथ ईस्ट में अगर आप वाटर एलिमेंट लेके जाएंगे तो वाटर हो गया, वाटर कोई भी लिक्विड हो गया, कोई भी फ्लोई आइटम हो गया, या ब्लू और black colour is represented by water, वो अगर आप लेके जाएंगे तो आपका फायर खराब होगा, ठीक है, क्योंकि वो वाटर को वो जो फायर को एग्जॉस्ट कर देता है।
हाँ। हाँ।
दूसरा एक और चीज है कि मेटल जो होता है, जो कि जो कि वास्तु में हम उसको शनि बोलते हैं या व्हाइट कलर बोलते हैं और राउंड शेप होती है, तो अगर राउंड शेप की भी चीजें आप लेके जाएंगे तो आप मेटल जो उसको डिस्ट्रॉय, उसका डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट है वो भी फायर को जो है खराब करता है। But water is more dangerous, जबकि उसके आगे और पीछे के एलिमेंट जो है, आगे का एलिमेंट अर्थ है, अर्थ इज ओके, और एयर उसका जो है वो पीछे का एलिमेंट है, यानी उसको क्रिएट कर रहा है, तो वो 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 ठीक है।
तो बढ़ाता है। हाँ।
लेकिन अगर वाटर की शेप देखेंगे तो शेप से भी फर्क पड़ता है। अगर कोई एलिमेंट है, कोई आइटम है जिसकी शेप बड़ी वेवी सी है, जैसे मिरर है, mirror is a water element, mirror आपने साउथ ईस्ट में साउथ में लगाया तो आपको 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 कैश फ्लो की प्रॉब्लम आएगी आएगी, या आपको कॉन्फिडेंस की प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि अगर फायर नहीं होगी तो आपके अंदर एनर्जी नहीं होगी, आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी नहीं होगा।
हम्म।
But water element you have to avoid. दूसरी एक और बात है कि अगर आप फायर की चीजें वाटर में ले जाएंगे तो वहां पे वाटर तो खराब होता ही होता है, लेकिन फायर भी वीक हो जाती है। तो आपको ये
हाँ, क्योंकि डाउज कर देता है फायर, उसको डाउज करता है।
तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि ऐसा ना हो कि वाटर ही इधर है, आप फायर की चीजें अगर उधर ले जाएंगे तो, तो फायर का कलर है रेड और पिंक, और जो, जो शेप है वो ट्रायंगुलर शेप है। तो ट्रायंगल कलर की शेप और रेड और पिंक कलर की आइटम अगर आप वाटर में लेके जाएंगे तो आपको प्रॉब्लम होगा।
हाँ।
तो ऐसा नहीं कि वाटर इधर आएगा, दोनों तरफ से देखना है। ये एक मेन कॉन्सेप्ट है।
ओके। ओके। विशाल जी, आपका जो कोर्स आगे आने वाला है वास्तु पर, तो उसमें आप ये सब भी सिखाते हैं?
हाँ, हेल्थ एलिमेंट्स के ऊपर काफी जोर है आजकल, क्योंकि का, काफी लोगों को ये हमारी जो लाइफस्टाइल की वजह से ज्यादा प्रॉब्लम है रादर देन सीरियस प्रॉब्लम।
हाँ।
तो उसमें ये है कि हम वास्तु, घर का वास्तु कैसे करना है, उसके रेमेडियल मेजर्स कैसे करने हैं, उसमें बेसिक एलिमेंट्स कैसे करने हैं, और खासतौर से चर्निंग में जो, जो देवताओं की चर्निंग हुई थी वहां से हमें क्या सीख मिलती है। और फाइनली जो है लास्ट के चार या पांच क्लासेस इसी पे ही हैं कि ये पांच एलिमेंट्स से जो हेल्थ एलिमेंट्स हैं उनको कैसे मैनेज, मैनेज करना है और कैसे कंट्रोल करना है। तो वो एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है और लोगों को वो पसंद भी बहुत आता है क्योंकि वो एक थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि उस पर लोग इतना कवर नहीं करते, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि ये जरूर आप करो।
Thank you so very much Vishal ji. यदि आप लोग कोई भी उनसे, विशाल जी से कोर्स सीखना चाहें, उन, अ, से संपर्क करना चाहें, तो नीचे, अ, हम लोग ने उनका बायो भी दिया है और उनसे संपर्क करने के लिए उनका WhatsApp number भी दिया है। आप लोग ज़रूर, अ, उनसे संपर्क करें। विशाल जी, बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन के लिए। आशा करते हैं फिर मिलेंगे एक नए सेशन में आपके साथ। तब तक के लिए।
Thank you Anuradha ji.